हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज और एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पर हम वीडियो लेकर के आए हैं, जो कि है हमारा चोटियों पर, जो कि ज्योग्राफी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। यहाँ से भी एक ना एक प्रश्न ज़रूर किसी न किसी एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको ज़रूर सॉल्व करें और देखें कि हम इसमें से कितने प्रश्न सही कर पाते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे हमारा पहला प्रश्न है, माउंट एवरेस्ट कहाँ पर है? तो माउंट एवरेस्ट सभी को मालूम होना चाहिए, ये है नेपाल में, और 8848 इसकी मीटर ऊंचाई है, तो ये भी आप याद रख लें एक बार। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो है, सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, लोटसे, मकालू। तो अभी ऊपर वाला प्रश्न ही दूसरी तरीके से रिपीट किया है, तो आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन ए माउंट एवरेस्ट ही सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। प्रश्न नंबर तीन देखिए, नंदा देवी चोटी अब कौन से हिमालय में? असम हिमालय में, गढ़वाल हिमालय में, नेपाल हिमालय में या फिर पंजाब हिमालय में? तो ये नंदा देवी गढ़वाल हिमालय में आती है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है, ऑप्शन बी। प्रश्न नंबर चार देखिए, प्रश्न नंबर चार है, गुरु शिखर पर्वत चोटी कौन से राज्य में अवस्थित है? तो ये गुरु शिखर ऑप्शन ए राजस्थान में, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। प्रश्न नंबर पाँच देखिए, निम्नलिखित पर्वत शिखरों में से कौन सा एक भारत में अवस्थित नहीं है? ये पूछा है कौन सा नहीं है। तो चारों ऑप्शन पहले इसके देख लेते हैं। चार ऑप्शन है इसके, गोसाई थान, कामेत, नंदा देवी, त्रिशूल। तो ये तीनों तो हमारे इंडिया में हैं, लेकिन गोसाई थान ये नहीं है, तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न नंबर छः देखिए, प्रश्न नंबर छः, कुल्लू घाटी जिन पर्वतों के बीच में अवस्थित है? तो कुल्लू घाटी जो है ये धौलाधार और पीर पंजाल के बीच में उपस्थित अवस्थित है, तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर सात, नेलांग घाटी अवस्थित है, तो ऑप्शन है इसके हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड। तो इसका सही जवाब होगा बताइए ऑप्शन डी उत्तराखंड में है ये नेलांग घाटी है। प्रश्न नंबर आठ, प्रश्न नंबर आठ देखते हैं, मिलान करना है यहाँ पर, मिलान सही से करें क्योंकि ज़रूर एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए मूर्खा घाटी जो होती है ये होती है जम्मू कश्मीर में, और जुकी घाट जुकू घाटी जो है ये है नागालैंड में, और सांगला जो है ये हिमाचल प्रदेश में है, और यूथांग जो है सिक्किम में है। तो ऑप्शन मिलाते हैं, ए का क्या हो गया तीन, ए का तीन और बी का चार, तो ए का तीन बी का चार देख लेते हैं। ए का तीन बी का चार, यानी ऑप्शन डी हमारा सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर नौ, ये भी देखिए क्या पूछा है इसमें, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो चांगला जो है, रोहतांग, बोमडिला, तो देखिए चांगला जम्मू कश्मीर में है, सही है। रोहतांग हिमाचल प्रदेश में, ये भी सही है। बोमडिला अरुणाचल प्रदेश में सही है। सेला उत्तराखंड में नहीं होता है, ये अरुणाचल प्रदेश में, तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न नंबर दस देखिए, ये भी सेम प्रश्न है, युग में सुमेल नहीं है ये पूछा है, तो बोमडिला अरुणाचल प्रदेश सही है, नाथुला सिक्किम सही है, पालघाट केरल ये भी सही है, भोरघाट हिमाचल प्रदेश में नहीं महाराष्ट्र में होता है, तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। प्रश्न नंबर ग्यारह देखिए, नाथुला किस राज्य में स्थित है? तो ये होता है नाथुला सिक्किम में, ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। प्रश्न नंबर बारह देखिए, प्रश्न नंबर बारह है, निम्नलिखित दर्रों में से कौन सा उत्तराखंड में अवस्थित है? तो जैलेप, लिपुलेख, नाथुला, शिपकिला, तो उत्तराखंड में होता है ये ऑप्शन बी लिपुलेख, माना नीति लिपुलेख ये उत्तराखंड में होते हैं, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। प्रश्न नंबर तेरह देखिए, रोहतांग दर्रा अवस्थित है, तो रोहतांग दर्रा जो है ये हिमाचल प्रदेश में है, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। प्रश्न नंबर चौदह देखिए, माना दर्रा अभी ऊपर बचाया बताया है कहाँ पर होता है ये, ये उत्तराखंड में, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। प्रश्न नंबर पंद्रह देखिए, निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है, फिर सुमेलित नहीं है पूछा है, इसको ज़रूर ध्यान से पढ़ लिया करें। तो नाथुला सिक्किम में होता है, अरुणाचल प्रदेश में नहीं, बाकी ये तीनों सही हैं, इसको एक बार पढ़ लें तो ऑप्शन ए हमारा सही जवाब होगा, सुमेलित नहीं है ये ऑप्शन ए नाथुला क्योंकि सिक्किम में होता है। प्रश्न नंबर सोलह देखिए, लिपुलेख दर्रा कई बार पूछ लिया ये बार बार ऊपर, तो ये है हमारा उत्तरांचल, ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। तो इस तरीके से ये सोलह प्रश्न थे जो कि हमने इसमें देखे। अगर इस तरीके की वीडियो आपको अच्छी लगती है इसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आने वाली वीडियो में हम पूरा ज्योग्राफी, पूरा हिस्ट्री और पूरा जो पॉलिटी है वो सब कंप्लीट कराएंगे। तो इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।